दोस्तों, कई बार क्या होता है, किसी भी बिजनेस के, चाहे वो सर्विस का बिजनेस है चाहे प्रोडक्ट का बिजनेस है, उसे यूज करने के बाद आपका नुकसान हो जाता है। अगर कोई खाने पीने वाली चीज़ है तो अगर आप उसका सामान खरीद कर उसको सेवन किए हैं तो आपका तबीयत खराब हो गया, या कोई सर्विस दे रहा था और उस सर्विस को लेने के बाद आपका नुकसान हो गया, तो इस स्थिति में आप उसके खिलाफ कैसे कार्रवाई करवा सकते हैं और कार्रवाई कराने के बाद में आपको कुछ मिलता है या नहीं मिलता है, ये प्रूफ के साथ आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों नमस्कार, मैं Om Prakash Shandilya ओपी एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस नई वीडियो में। दोस्तों, अगर किसी भी बिजनेस, किसी भी प्रकार का बिजनेस है, चाहे सर्विस सेक्टर का बिजनेस है चाहे वह प्रोडक्ट बनाता है, अगर उसके सेवन से आपका कुछ नुकसान हुआ है, जैसे अगर कोई व्यक्ति दवा बनाता है, किसी भी कंपनी की दवा है, उसे खाने के बाद आप और अधिक बीमार हो गए, या कोई व्यक्ति किसी प्रकार का खाद्य खाने पीने वाली चीज़ बनाता है, किसी का बिस्किट खाए और उसका बिस्किट खराब था, आप बीमार हो गए, या कोई सर्विस ऐसा देता है, किसी के यहाँ कोई जाकर आपने सर्विस ली, उस सर्विस लेने के बाद आपका नुकसान हो गया, इस स्थिति में आप कैसे कार्रवाई उस व्यक्ति के खिलाफ कराने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर इस प्रकार का मामला है, किसी भी बिजनेस के अगर सेवन का प्रोडक्ट का बिजनेस है उसके सेवन से आपका नुकसान हुआ है या सर्विस सेक्टर में सर्विस लेने से आपका नुकसान हुआ है, तो आप Consumer Court में जाकर उस व्यक्ति के खिलाफ Case कर सकते हैं और Case करने के बाद उससे कंपनसेशन भी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार का एक मामला 2018 में हुआ था। 2018 में आईटीसी मौर्या होटल में एक महिला गई और उस महिला ने अपना कुछ हेयर कटिंग का सैलून में गई, वहाँ के सैलून में, और उसने अपने कुछ हेयर में काम करवाया, हेयर कटिंग कराई या कुछ मसाज वगैरह कराया। इसके बाद जब वह महिला घर पर आई तो उसके सारे बाल गिर गए। उसी सैलून से हेयर की काम कराने के बाद, हेयर के बारे में उसको मसाज कराने के बाद उसके सारे हेयर गिर गए, जिससे उसका मेंटल हरासमेंट बहुत हुआ, उसे अपनी जॉब भी छोड़नी पड़ी। सोचिए अगर किसी महिला के पास बाल ना हो उसको कितनी दिक्कत होने वाली। अब यह वह महिला Consumer Court में गई, Consumer Court में मामला चला और Consumer Court ने यह फैसला किया कि उस महिला को 2 करोड़ रुपए कंपनसेशन आईटीसी मौर्या होटल दे, और आईटीसी मौर्या होटल को 2 करोड़ कंपनसेशन देना भी पड़ा। दोस्तों, तो अगर किसी भी बिजनेस के किसी भी प्रोडक्ट से या किसी भी सर्विस से आपका नुकसान हुआ है तो उस व्यक्ति को सजा भी होगी, उसे कंपनसेशन भी देना पड़ेगा। जिस प्रकार का आपका मामला होगा, अगर सजा देने योग्य आपका मामला होगा तो उस व्यक्ति को सजा मिलेगी, अगर कंपनसेशन देने योग्य मामला होगा तो उस व्यक्ति को कंपनसेशन मिलेगा। आप तनिक भी झिझकिए मत। अगर किसी भी व्यक्ति के प्रोडक्ट से कोई भी नुकसान हुआ है तो आप Consumer Court में जाइए। आपके डिस्ट्रिक्ट में Consumer Court होता है, हर व्यक्ति के डिस्ट्रिक्ट में Consumer Court होगा वहाँ Consumer Court में जाइए, उस व्यक्ति के खिलाफ कंप्लेन कीजिए और अगर आपका मामला सही है तो आपको या तो कंपनसेशन मिलेगा या उसे सज़ा मिलेगी या आपको दोनों मिल सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, kanoon ki jankari, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।